Hey guys welcome back to my new video. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आईपी कैमरे का IP ADDRESS कैसे चेंज करना है। अगर आप आईपी CCTV कैमरा इंस्टॉल कर रहे हैं या उसे यूज़ करते हैं तो कई बार ऐसी सिचुएशन आपके साथ आती होगी इंस्टॉल करते वक्त कि जब भी आप अपने इंटरनेट को अपने एनवीआर के साथ कनेक्ट करते होंगे, आप आईपी कैमरे के सेटअप के साथ कनेक्ट करते होंगे, तो जब भी आप वायर प्लग करेंगे तो आपके चलते हुए आईपी कैमरा जो है बंद हो जाते होंगे। तो आईपी मिसमैच होने की वजह से या तो कैमरास बंद हो जाएंगे या फिर वो ऑनलाइन ही चलेगा जब तक आपका एनवीआर और आईपी कैमरास और आपका इंटरनेट का राउटर, इन सब की IP ADDRESS अगर अलग है तो आपका कोई भी चीज़ काम नहीं करेगा। अगर इन सबको आपको प्रॉपर तरीके से काम करना है तो फिर इन सब का आईपी सीरीज जो है सेम होना चाहिए। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे हम IP ADDRESS को कैसे चेंज कर सकते हैं। Let's start.
एक बार मैं आपको जो है एनवीआर में दिखा देता हूँ कि एनवीआर में जैसे देखिए मेन मेन्यू में जा रहे हैं हम। मेन मेन्यू में जाने के बाद हम जैसे नेटवर्क में जाते हैं तो यहाँ पे देखिए हमारा जो है राउटर के साथ कनेक्ट एनवीआर, और यहाँ पे जो है ना वन की सीरीज़ है, जैसे one nine two dot one six eight dot one dot double one three, ये हमारे एनवीआर की IP ADDRESS है। अब हमारे सभी कैमरों का जो IP ADDRESS है यहाँ पे जो ये देखिए ये जो थर्ड डिजिट है ना one nine two dot one six eight dot one, अब हर कैमरे की आईपी के यहाँ पर जो है वन आना चाहिए और एनवीआर के में भी वन होना चाहिए जैसा कि इसमें है, और राउटर की भी वन की सीरीज़ होनी चाहिए। तो हमने ये राउटर की सीरीज़ है वन की सीरीज़ में, क्योंकि हमने डीएचसीपी एनेबल किया है तो यहाँ पे ऑटो जो है यहाँ पे वन की सीरीज़ शो कर रहा है। और स्टार्टिंग का one nine two dot one six eight ये सेम रहेगा, ये यहाँ पे सबका वन होना चाहिए। एनवीआर का IP ADDRESS ये पूरा वन होना चाहिए, बस लास्ट का जो है ना ये IP ADDRESS जो है चेंज रहेगा। जैसे यहाँ पर डबल वन थ्री है तो किसी कैमरे का double one four, double one four, double one five, double one six, तो सभी कैमरों का लास्ट आईपी जो है ना चेंज होता हुआ जाएगा, सबका अलग अलग रहेगा, सेम नहीं होना चाहिए। बाकी स्टार्टिंग का one nine two dot one six eight dot one जो है इतना सबका सेम होना चाहिए। तो और यहाँ पे देखिए अभी मैं चैनल सेट पे जाके दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पे देखिए मैंने दो कैमरे जो है यहाँ पे कनेक्ट किए हैं केबल के साथ। तो यहाँ पे एक कैमरे का आईपी देखिए ऊपर हंड्रेड की सीरीज़ दिखा रहा है one ninety dot one six eight dot hundred. तो ये वाला कैमरा अगर हम इस पर चलाना चाहेंगे तो ये नहीं चलेगा, इसका हमें IP ADDRESS change करना पड़ेगा वन की सीरीज़ में, तब जाके इसमें चलेगा। तो अभी हम लैपटॉप में दिखाता हूँ कैसे करना है।
तो यहाँ पे अभी हम लोग जो है अपना कंप्यूटर स्क्रीन में आ गए हैं और यहाँ पे देखिए मैंने एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके रखा हुआ है Easy Tool. इसे आप जो है इंस्टॉल कर लीजिए और इसको जैसे ही हम ओपन करेंगे, देखिए मैं ओपन कर देता हूँ तो इस तरह का जो है ना विंडो ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए आरिफ आईपी जो है अभी हमने, अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, आपका लैपटॉप जो है आ, सेम नेटवर्क से जो है कनेक्ट होना चाहिए। जो भी इंटरनेट से आपका आईपी कैमरे कनेक्ट है वही सेम इंटरनेट से जो इसका वाईफाई जो है कनेक्ट होना चाहिए आपके लैपटॉप में। तो आप विदाउट वायर जो है यहाँ पे आ, सर्च हो जाएंगे आपके कैमरे सॉफ्टवेयर में। आपको अलग से वायर कनेक्ट करने का ज़रूरत नहीं है आपको लैपटॉप में, बस वाईफाई कनेक्ट कर लीजिए, सेम वाईफाई। तो यहाँ पे देखिए दो मैंने कैमरा लगा के रखा हुआ है, यहाँ पे दो कैमरे शो कर रहा है। इसको देखिए, इस थोड़ा सा स्क्रॉल करके आगे करके देखते हैं तो इसकी डिटेल नज़र आएगी। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे IP ADDRESS जो है हमें शो कर रहा है one nine two dot one six eight dot one hundred dot one zero eight और दूसरा है वन जीरो नाइन। दोनों का IP ADDRESS अलग है और हंड्रेड की सीरीज़ में ही है, ये सही है। लेकिन हमारा जो सेटअप है, जो हमारा एनवीआर है, उसमें वन की सीरीज़ हमें कनेक्ट करनी है, क्योंकि हमारा जो राउटर है वो वन की सीरीज़ में है, ठीक है, और हमारा एनवीआर भी वन की सीरीज़ में है, तो हमें इसको चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो वन की सीरीज़ में हमें चेंज करने के लिए सबसे पहले क्या करना है, ये देखिए मैं इसको वापस थोड़ा बैक ले आता हूँ। अब यहाँ पे देखिए आप अपने कैमरे को सेलेक्ट कर लीजिए। अगर सिर्फ एक ही कैमरे का आपको चेंज करना है तो एक सेलेक्ट कर लीजिए, अगर एक से ज़्यादा कैमरा है तो आप एक बार में ऑल सेलेक्ट कर लीजिए, यहाँ पे टिक करके तो ऑल सेलेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए आपका राइट साइड में IP ADDRESS शो कर रहा है, स्टार्ट सबनेट और गेटवे। तो स्टार्ट में देखिए one ninety dot one six eight dot one dot one zero seven. अब यहाँ पे हमको वो वाला IP ADDRESS डालना है जो हम इसको कैमरे को देना चाहिए, जो हमें चेंज करना है। तो अभी मैंने यहाँ पे one nine two dot one six eight dot one dot one zero seven लिख दिया है। चलिए मैं यहाँ पे इसको वन टेन कर देता हूँ, ठीक है। तो हमारा जो है वन टेन से शुरू होगा, वन टेन या एक सौ दस या एक सौ ग्यारह से शुरू होगा, ठीक है। और यहाँ पे गेटवे में भी अगर आप यहाँ पे वन होना चाहिए ऊपर, और यहाँ पे भी गेटवे में भी वन होना चाहिए, ठीक है। और आपका आईपी कैमरा जो है सेलेक्ट होने चाहिए। और यहाँ पे हमें देखिए उसी के नीचे मॉडिफाई IP ADDRESS का ऑप्शन है, इस पे हमें क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपका कैमरे का पासवर्ड मांगता है, अगर आप कैमरे में कुछ भी पासवर्ड नहीं है तो इसे कंफर्म कर दीजिए। अब यहाँ पे देखिए आपका जो IP ADDRESS change हो जाएगा।
वैसे थोड़ा सा आगे ले जाके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए स्टेटस नेटवर्क कनेक्शन मॉडिफाइड आ रहा है और इसी पे ही आप देखिए IP ADDRESS इसका, ये देखिए पहले इसका IP ADDRESS अब चेंज हो चुका है। पहले हंड्रेड की सीरीज़ में था, लेकिन अब जो है जो हमने IP ADDRESS को डाला है वो आ गया है one nine two dot one six eight dot one dot double one zero और ट्रिपल वन। तो दोनों कैमरों का हमारा चेंज हो चुका है। तो अब हम जो है इस कैमरे को अपने एनवीआर में सर्च करेंगे तो एनवीआर में भी हमारा यही IP ADDRESS शो होगा और हम इनको कनेक्ट करेंगे तो आराम से कनेक्ट हो जाएगा।
जब भी हम अपना IP ADDRESS चेंज कर रहे हैं तो हमें एक बात का ध्यान और रखना है कि हमें IP ADDRESS और गेटवे जो है हमें सेम रखना है, क्योंकि यहाँ पे IP ADDRESS में अगर 192.168.1 है तो हमारा गेटवे में भी 192.168.1 होना चाहिए। और अगर 29 का सीरीज है तो IP ADDRESS 192.168.29 होगा और आगे हमारा जो भी IP ADDRESS होगा और सेम उसी तरीके से गेटवे में भी 192.168.29 होना चाहिए और उसके आगे हमारा गेटवे में वन रहेगा, लास्ट में वन रहेगा और बीच में 29, स्टार्टिंग का तीन डिजिट सेम होना चाहिए हमारा IP ADDRESS में और गेटवे में। देखिए, मैं आपको एक चीज़ और यहाँ पे नोटिस कराना चाहता हूँ कि मैंने यहाँ पे वन की सीरीज़ जो की है अपने कैमरों की, वो इसलिए की है क्योंकि मेरे राउटर का आईपी सीरीज़ जो है वन के सीरीज़ में है। अगर आपके राउटर का आईपी सीरीज़ 192.168.29 है तो उसको 29 के सीरीज़ में आप चेंज कीजिए। अगर 100 की सीरीज़ तो 100 की सीरीज़ में चेंज कीजिए। अगर 150 की सीरीज़ में है तो 150 की सीरीज़ में अपने कैमरास और एनवीआर के आईपी चेंज कीजिए, क्योंकि सभी डिवाइस का IP ADDRESS जो है अलग होता है। आप अपनी साइट के अकॉर्डिंग उसको चेंज कीजिए। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेक श्योर इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।